Good morning students, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths for academy में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं यहाँ CBSE board exam 2023 का बेसिक मैथ पेपर सॉल्यूशन लेके आए हैं। बेसिक मैथ पेपर सॉल्यूशन यहाँ पे ये दे रखा है, इसका सेट नंबर टू का सॉल्यूशन यहाँ पे लेके आए हैं और यहाँ पेपर कोड है, क्वेश्चन पेपर कोड चार सौ तीस ऑब्लिक चार ऑब्लिक दो, ये इसका क्वेश्चन पेपर कोड है जिसका सॉल्यूशन हम आपके लिए लेके आए हैं। तो यहाँ पे ये हमारा Instagram, फेसबुक और वेबसाइट का क्यूआर कोड है, तो इसके माध्यम से आप हमें Instagram पर, फेसबुक पेज पर फॉलो कर सकते हैं और वेबसाइट पर इसके माध्यम से जा सकते हैं। वेबसाइट पर आपके लिए सिलेबस, बेस्ट क्वेश्चन पेपर्स, पिछले बच्चों के बेस्ट फाइव स्टूडेंट्स के क्वेश्चन पेपर और यहाँ पे आपके लिए टेंथ क्लास के फॉर्मूले आपके लिए अवेलेबल हैं। तो वेबसाइट पे भी आप विजिट करिए, फेसबुक पेज पे भी और Instagram पर भी आपके लिए शॉर्ट वीडियोस के माध्यम से आपको आ, कुछ टॉपिक्स को समझाया गया है, तो आप देखिए और अगर आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फॉलो करें। और अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन साथ के साथ में मिलता रहे। तो चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन हम बताते हैं। यहाँ पे सेट टू और सेट वन मैंने लिखा हुआ है। सेट टू और सेट वन ये क्यों लिखा हुआ है, इसके माध्यम से मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये जो क्वेश्चंस आपको दिए हुए हैं इधर यहाँ पे, ये सेट टू के क्वेश्चंस नंबर्स हैं और इनके सभी के सभी क्वेश्चन सेम, ये आपको सेट नंबर में सेम टू सेम ये क्वेश्चन नंबर्स आपको मिल रहे हैं, लेकिन question number same, question same है लेकिन सीरियल नंबर उनका चेंज हो गया है। तो ये जो क्वेश्चन नंबर टू है वो सेट नंबर वन में क्वेश्चन नंबर फाइव पर है। जो सेट क्वेश्चन नंबर थ्री है वो सेट नंबर वन, वन में इस यानी कि सेट नंबर टू में ये थ्री क्वेश्चन नंबर है और इसमें ये थर्टी नंबर क्वेश्चन है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन नंबरों का मैंने आपको सीरियल नंबर्स यहाँ पे दिए हुए हैं, कौन सा क्वेश्चन किससे रिलेट कर रहा है। तो ये सारे क्वेश्चंस एक दूसरे यानी कि सेट वन में ऑलरेडी अवेलेबल हैं, तो इसलिए मैंने इनका इनकी वीडियो दोबारा ना बनाकर आपको यहाँ पर मैंने लिख दिया है watch previous video for these question solution. जो ये सारे क्वेश्चन हैं इनके सॉल्यूशन ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ, वीडियो डाल चुका हूँ। तो अगर आपने ये इन क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखना है तो वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक अवेलेबल मिल जाएगा और आई बटन में भी उसका लिंक आपको अवेलेबल मिल जाएगा, तो वहाँ से आप वॉच कर सकते हैं उनको। ठीक है, तो हम यहाँ पे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो यानी कि सेट वन और थ्री में नहीं है, सिर्फ ओनली सेट टू के अंदर है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, माना ई एक ऐसी घटना है जिसके लिए पी ई नहीं, यानी कि पी यानी कि प्रोबेबिलिटी ई नहीं है, यानी कि इवेंट नहीं है, एक बटे पाँच है, तो पी ई बराबर होगा, यानी कि इवेंट होगा, इसकी प्रायिकता बतानी है। Let E be an event such that P not a one upon five and P is equal to, तो इनमें से कौन सा इसका यानी कि आंसर होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यहाँ पी नॉट हमें गिवन है तो हमने सेम एज it is लिख लिया, और इसके लिए यहाँ पे ये एक फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला आपको याद है तो आप इसको आराम से सॉल्व कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन, ये यानी कि फॉर्मूला है पी ई प्लस में P E not is equal to one. तो यहाँ पी ई का मतलब क्या है, प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट और प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट इवेंट, ठीक है, यानी कि जो घटित होने वाली घटना है वो ये हो गई, यानी कि यस वाली और नहीं वाली ये हो गई, दोनों को अगर हम जोड़ते हैं तो उनका सम होता है वन के इक्वल। तो यहाँ पे नहीं वाला हमें दिया हुआ है तो नहीं वाले की वैल्यू हमने पुट कर दी, इसकी यस वाले की नहीं दे रखी तो यस वाले को सेम एज it is छोड़ देंगे, और वन यहाँ अदर साइड में यानी कि राइट साइड में रहेगा ही, जो यहाँ था उसको सेम एज it is यहाँ पे कॉपी कर दिया। इसके बाद में वन अपॉन फाइव यहाँ पे है, इसको हम अदर साइड में लेके जाएंगे तो किस में जाएगा, यहाँ पॉजिटिव है तो अदर साइड में किस में जाएगा, नेगेटिव में जाएगा। यहाँ वन था तो वन के अपॉन में कुछ भी नहीं है तो वन के अपॉन में हम वन लिख सकते हैं, या किसी के नंबर में भी हम वन लिख सकते हैं। अगर जैसे टू है तो टू का मीन्स यानी कि टू को हम टू अपॉन वन भी लिख सकते हैं। तो इस तरीके से कोई भी नंबर है उसके अपॉन में वन लिख सकते हैं, क्योंकि वन से किसी भी नंबर को डिवाइड करते हैं तो वही सेम नंबर आ जाता है, तो इसलिए यहाँ पे वन लिखा। और इनका वन और फाइव का हमने क्या किया, यहाँ पे एलसीएम ले लिया फाइव, ये फाइव एलसीएम लिया, और फिर हम क्या करेंगे, इस नीचे वाले वन से हम फाइव को डिवाइड करेंगे और कितना आएगा, फाइव आएगा। फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हमारा ये फाइव आ जाएगा, और यहाँ पे माइनस का साइन है तो ये माइनस का sign same as it is रहेगा। इसके बाद में इस फाइव से हम इस फाइव को डिवाइड करेंगे कितना आएगा, वन आएगा, और वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आएगा। इसके बाद में आप क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे आप करेंगे कि इस फाइव में से आप वन को माइनस करेंगे तो यहाँ पे फोर आ जाएगा, और नीचे ये फाइव है तो यहाँ पे फाइव आ गया, तो यानी कि आंसर आ गया आपका फोर अपॉन फाइव। तो फोर अपॉन फाइव ऑप्शन में कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। ओके बच्चों, समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, जो अदर सेट में नहीं है, सिर्फ इसी सेट में है। तो इसके लिए एक द्विघात समीकरण जिसके शून्यकों का योग, शून्यकों का यानी कि दो दे रखा है और गुणनफल बाद में कहा है तो गुणनफल यानी कि बाद वाला होगा, ठीक है। और इंग्लिश में कहते हो सम ऑफ जीरोज यानी कि टू, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज की बात करें तो माइनस वन। तो अब यहाँ शून्यकों का योग और गुणनफल आप लिख, यहाँ पे कोई ज़रूर नहीं है इनको लिखने की, लेकिन आ, अगर आपको ये फॉर्मूला सीधा सीधा याद है तो आप इसमें वैल्यू पुट कर सकते हैं, क्योंकि वन मार्क्स में है तो इसको लिखने का कोई मार्क्स नहीं मिलेगा, सिर्फ आपका सॉल्यूशन का यहाँ पे आपका आंसर सेट सही होना चाहिए, उसी का आपको मार्क्स मिलेगा। ठीक है, समझ आई बच्चों।
तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, वैसे मैं आपको बता देता हूँ, शून्यकों का योग यानी कि अल्फा प्लस बीटा लिखें या फिर माइनस बी अपॉन ए लिखें, तो ये होता है, ये आपको गिवन है यहाँ पे टू, तो ये टू लिख दिया। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज या शून्यकों का गुणनफल वो आपको यहाँ पे गिवन है माइनस वन, तो यहाँ पे ये माइनस वन आपने लिख दिया, ठीक है। इसको हम अल्फा बीटा या सी अपॉन ए भी लिखते हैं, ठीक है। तो ये एक दूसरे के इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल या द्विघात बहुपद हिंदी में कहें तो इसका एक फॉर्मूला है, इस यानी कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाने का ये फॉर्मूला है। तो एक्स स्क्वायर माइनस के alpha plus beta into x plus में अल्फा बीटा। तो यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा जहाँ पे है तो इसकी वैल्यू यहाँ पे टू रख दी जो हमें यहाँ दे रखी थी, हमने लिखी, और अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू माइनस वन है तो ये यहाँ पे रख दी। वन की यहाँ पे माइनस और बाहर माइनस है और अंदर प्लस है तो इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का साइन आएगा, और टू और एक्स की मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स आ गया। इसके बाद यहाँ प्लस और माइनस है, इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन हो जाएगा। तो ये आपका आंसर हो गया एक्स स्क्वायर माइनस के टू एक्स माइनस के वन। तो ये ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा। ओके बच्चों, समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये क्वेश्चन है, संख्याओं 30 और 70 के लिए एचसीएफ और एलसीएम बराबर हैं। देखो सेट वन में यहाँ 30 की जगह 40 दे रखा है और यहाँ पे 70 दे रखा है, तो ये 70 वहाँ पे भी 70 है, यहाँ पे भी। और क्वेश्चन यही है, एचसीएफ और एलसीएम का मल्टीप्लिकेशन क्या होगा। तो इसके लिए दो मेथड हैं, मैं आपको दोनों मेथड बता देता हूँ। और इसका यहाँ पे एचसीएफ और एलसीएम बताना है 30 और 70 का। तो एक मेथड तो यह है कि एचसीएफ और LCM equal to first number into second number, ये आपको पता है कि फॉर्मूला है। तो आपको पता है कि एचसीएफ और एलसीएम का आपको मल्टीप्लिकेशन निकालना है, तो यानी कि फर्स्ट और सेकंड नंबर का मल्टीप्लिकेशन जो होगा वही एचसीएफ और एलसीएम का मल्टीप्लिकेशन होगा, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर 30 दे रखा है और सेकंड नंबर 70 दे रखा है, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, 2100 हो जाएगा, यानी कि 2100, ठीक है, या 2100। तो ये आप कह सकते हैं। या फिर आप ऐसे भी निकाल सकते थे, पहले आपने 30 के फैक्टर्स निकाले फिर 70 के फैक्टर्स निकाले, यानी कि 2 से आपने 30 को डिवाइड करा 15, 3 से 15 को डिवाइड करा 5, 2 से 70 को डिवाइड करा 35 और 5 से 35 को डिवाइड करा 7। इसके बाद में इन फैक्टर्स को आपने यहाँ पे लिख दिया इक्वल में, 70 के फैक्टर्स आपने यहाँ लिख दिए। इनमें जो कॉमन पार्ट है उन पे हमने यहाँ पे सर्कल लगा के यहाँ उनमें से देखो ये कॉमन पार्ट है ये, तो इनमें से कोई एक लिखा जाएगा। ये कॉमन पार्ट है 5, तो इन 5 में से भी कोई एक लिखा जाएगा और इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो 10 आ जाएगा। अब इसके बाद में इनको तो दोनों को लिख ही दिया आपने जो ये एचसीएफ में आया। इसके बाद में जो रिमाइंड नंबर बच गए, जो यानी कि बचे हुए नंबर हैं, उनको भी आपने यहाँ पे लिख लिया और उनको मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये हो गया 210। तो और यहाँ एचसीएफ और एलसीएम दोनों आ गए, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया तो यहाँ पे 2100 हमारा आंसर हो गया। ओके, समझ में आई बच्चों? दोनों मेथड मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, ईजी मेथड भी और थोड़ा सा ये मुश्किल मेथड था ये भी आपको समझा दिया।
तो इसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 11 है, 15 मीटर ऊंचे टावर के पाद बिंदु, पाद, पाद बिंदु यानी कि होता है यानी कि जहाँ ज़मीन पे बिल्डिंग छू रही है उसको पाद बिंदु कहा जाता है, टच पॉइंट। पंद्रह अंडर रूट तीन मीटर की दूरी पर स्थित एक बिंदु से टावर के शिखर का उन्नयन कोण, यानी कोई बिंदु है जो यानी कि बिल्डिंग से दूर है, टावर से दूर है, तो वहाँ से देखने पे उसकी जो डिस्टेंस है वो इतनी है। तो angle elevation of the top of 15 metre height tower 15 under root में 3 metre away from the base and tower. तो इनमें से एंगल बताना है कि कौन से एंगल पे वो झुका होगा, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे मैंने इसके लिए आपके लिए पिक्चर बनाई है। यहाँ पिक्चर में आप देखें तो ये टावर हो गया, 15 मीटर हाइट है इसकी, और यहाँ से यहाँ तक यानी कि इस पॉइंट से, यानी कि इस पॉइंट से इसकी डिस्टेंस कितनी है, 15 अंडर रूट में 3। अब यहाँ थीटा हमें नहीं दे रखा, तो ये थीटा जो एंगल जब गिवन नहीं होता तो उसको हम थीटा मान के चलते हैं, तो ये थीटा है। और इसके लिए निकालने के लिए हमारे पास में फॉर्मूला होता है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, ये फॉर्मूला है। तो अब यहाँ पे हम, मैं आपको बता दूं जो हाइट है उसको हम यहाँ पे परपेंडिकुलर कहेंगे, इसको बेस कहेंगे और इसको हाइपोटेनस कहेंगे। तो इसके लिए अब हमें परपेंडिकुलर दिया हुआ है, बेस दिया हुआ है, तो इसी के माध्यम से परपेंडिकुलर बेस वाला कहाँ पे कॉम्बिनेशन बैठ रहा है, यहाँ पे बैठ रहा है। तो ये साइन, कॉस और टेन, तो किसमें कॉम्बिनेशन बैठ रहा है, टेन थीटा में। तो परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, परपेंडिकुलर कितना है 15 है और बेस कितना है 15 अंडर रूट में 3, तो 15 से 15 कैंसिल हो गया, 1 अपॉन अंडर रूट 3 हो गया। इधर tan theta same as it is रहेगा, ठीक है। 1 अपॉन अंडर रूट 3 की वैल्यू यानी कि उसमें अगर हम बात करें तो टेन में ये वैल्यू कहाँ पे होती है, तो ये वैल्यू होती है टेन थर्टी पे। टेन थर्टी पे होती है तो टेन थर्टी यानी कि टेन थर्टी होगी, टेन थर्टी और टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, थीटा हो जाएगा आपका 30 डिग्री। तो यानी कि 30 डिग्री ऑप्शन ए में आपका ये आंसर होगा, ऑप्शन ए। ओके बच्चों, समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन जो आपका है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 12 सेट 2 में। इसमें two by three sine, sine zero degree minus के four upon five cos zero degree बराबर है, यानी कि किसके इक्वल है इनमें से, तो ये हमें बताना है। तो यहाँ पे साइन जीरो की वैल्यू हमने ज़ीरो रखी जो होती है, कॉस ज़ीरो की वैल्यू कितनी है 1 है, तो वो वैल्यू हमने यहाँ पे रख दी। साइन जीरो की वैल्यू होती है ज़ीरो और कॉस ज़ीरो की वैल्यू होती है 1, तो ज़ीरो को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो ही हो जाएगा ज़ीरो, तो ये ज़ीरो हो गया। और यहाँ पे इन दोनों को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आ जाएगा, माइनस फोर बाई फाइव ही आएगा, क्योंकि 1 को इससे मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फोर और अपन में फाइव है तो फाइव रहेगा। और जीरो में से किसी भी नंबर को घटाते हैं सेम नंबर बचता है, तो माइनस फोर अपॉन फाइव ही बचेगा, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो मुझे उम्मीद है कि ये सवाल सभी बच्चों को समझ में आ गए होंगे। अगर आपको समझ में आ गए हैं तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, comment करें। इसके साथ में अगर आप अभी तक भी हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आपके लिए हम ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहते हैं। तो सभी बच्चे हमारे साथ में बने रहिए नेक्स्ट वीडियो तक। तब तक के लिए गुड बाय और इस वीडियो को देखने के लिए सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।